Let's do question number third of exercise 1D that is number system question number third is round each of the following numbers to the nearest thousand हमें जैसे की last question में hundred और उसे last question में 10th digit हमने round off की है इस question में हम thousand digit को thousand वाली digit को round off करेंगे तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं हमारा first part है 793 तो हमने लिख लिख लिया first part है हमारा 793 तो हम क्या करते थे इसके उपर once tense hundred लिख लेते थे अब देखी इसमें तो thousand की value नहीं है और हमें thousand के nearest तक करना है तो हम क्या करेंगे thousand से पहले वाली कौन सी value होती है hundred होती है और hundred यहां क्या है seven है तो seven किया है five से बढ़ी है यह चोटी है बढ़ी है तो हम इसको round off करते हैं कि यह तो हो जाएगा zero हमें हमें कोई add नहीं करना है क्योंकि यह five से बढ़ी है हमें one add करना है zero में तो यह क्या आ जाएगा one आ जाएगा और बाकी की values जिससे भी round off करना था उसके आगे की values क्या हो जाती है zero हो जाती है राइट तो यह कितनी बन गई one thousand तो round of value कितनी आ गई round off value is one thousand क्योंकि हमें thousand में round off करना था right second part है हमारा four eight two six अब देखिए इसमें हम one stands hundred रख लेते हैं hundred and thousand अब आप देखेंगे यहां पर हमें hundred thousand से पहले वाली digit देखनी है 100 की देखनी है इसका मतलब hundred के नीचे eight दे रखा है eight क्या है five से बड़ा होता है जब यह five से बड़ा होता है तो हम thousand में एक add कर देते हैं तो four में one add हो गया तो क्या आगया five आगया और उसके आगे की zeros लग जाएंगी round off round off का मतलब होता है आगे zero लगाना जिसे round off करना है सिफ उस value को change करके आगे की तरफ zeros लगाना value is five thousand आगई right अब देखिए third part देखते है third part में कह रहा है one six seven nine nine आप देखिए यह क्या हुआ one's ten's hundred thousand and ten thousand right अब हमें thousand को round off करना है मतलब सिर्फ thousand को not ten thousand को right नई तो ten thousand लिखा होता है यहाँ पे अब thousand की digit हमें round off करना है तो उससे पहले thousand की नीचे है six तो हम hundred की digit देखिए उससे पहले अब hundred में दे रखा है seven और seven हमें पता है five से बड़ा है तो हम क्या करेंगे thousand में मतलब six में एक add कर देंगे तो round of value कितनी हो जाएगी round of value हो जाएगी हमारी round of value is कितनी हो जाएगी one as it is six में one add हो गया मतलब seven और बाकी के तीनो zeros लग जाएगे right अब इसी तरीके से fourth part देखते है fourth part कह रहा है two eight three nine four ये हमारे को value दे रखिया अब हम one stands hundred thousand 10,000 लेके चलते हैं तो क्या आएगा हमें thousand की digit round off करनी है मतलब eight को round off करना है तो हम उससे पहले hundred की digit देखते हैं hundred की digit में सिर्फ three है तो three five से छोटा होता है तो इसका मतलब हम कुछ भी changes नहीं करेंगे अपने thousand की digit में तो हम as it is छोड़ देंगे round of value क्या आजाएगी फिर round of value is twenty eight और आगे की सिर्फ zeros लग जाएगी right is the answer